जय हिंद बच्चों। अब देखिए बेटा, हम क्लास फर्स्ट में हिंदी की पढ़ाई करेंगे। अब हम आज आहा की मात्रा के आगे चंद्र बिंदु की मात्रा लेके चल रहे हैं, लेकिन एक एक मात्रा लेके चलेंगे क्योंकि बेटा इसके आगे की मात्राएं थोड़ी कठिन है। हम पढ़े हैं लेकिन अब हम रिवीजन करेंगे। देखिए क्या लिखा है, ऊंट। क्या लिखा है? ऊंट। ऊ है और उस पर चंद्र बिंदु है, ऊंट। फिर देखिए सांप, स पे आ की मात्रा, उस पे चंद्र बिंदु, सांप। उसके बाद देखिए बेटा तांगा, ता पे आ की मात्रा, उस पे चंद्र बिंदु, ग, ग पे आ की मात्रा, तांगा। फिर देखिए चांद, च पे आ की मात्रा, उस पे चंद्र बिंदु, चांद। कुआं, क पे छोटा की मात्रा, आ, उस पे चंद्र बिंदु, कुआं। उसके बाद देखिए बेटा आंवला, क्या लिखा है? आंवला, आ, उस पे चंद्र बिंदु, व ला, आंवला। उसके बाद देखिए बेटा पाँव, प पे आ की मात्रा, उस पे चंद्र बिंदु, पाँव। उसके बाद देखिए गांव, ग पे आ की मात्रा, उस पे चंद्र बिंदु, गांव। छाव, छ पे आ की मात्रा, उस पे चंद्र बिंदु, छाव। पाँच, प पे आ की मात्रा, चंद्र बिंदु और च, पाँच। अब एक साथ पढ़ेंगे बेटा। देखिए ऊंट, सांप, तांगा, चांद, कुआं, आंवला, पाँव, गांव, छाव, पाँच। इसको पढ़ेंगे और इसके सामने सामने भी लिखेंगे बेटा क्लास वर्क में। यहाँ लिखेंगे, फिर यहाँ लिखेंगे, यहाँ लिखेंगे, फिर यहाँ लिखेंगे। जैसे ऊंट, यहाँ भी ऊंट लिखेंगे, सांप, यहाँ भी सांप लिखेंगे। इसी तरह इसको लिखेंगे क्लास वर्क में। और होमवर्क में है पांच फूलों के नाम आपको आता है, पांच रंगों के नाम ये भी आपको आता है। इसको एक बार क्लास वर्क में अच्छे से पहले पढ़ेंगे, पढ़ने के बाद इसको लिखेंगे, यहाँ लिखेंगे। फिर होमवर्क में पांच फूलों के नाम, पांच रंगों के नाम और कविता बेटा जो वृक्ष वाली है उसको आपको याद करना है। बस आज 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 आपकी पढ़ाई इतनी ही है। जय हिंद बच्चों।